नमस्कार आज है आट अक्टूबर बिहार की 25 खबरों के साथ मैं नामी का तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर जदियो के निर्वाचन अधिकारी अनिल हेगरे ने बताया कि इस पद के लिए एक मात्र नितीस ही उमिदवार थे हैं बता दे कि अब नितीस कुमार राज्जी में 21 अक्टूबर को होने वालों उप चुनाव एवं अगले साल विधान सवा चुनाव का नित्रित्व करेंगे जदियो के अध्यच सालखन मुर्मों सिकार पारा से चुनाव लरेंगे जिसके साथ ही उन्होंने अपने पात संभावित उमिदवारों की भी घोसना की है जिनमें प्रोफेसर सुजीत कुमार सुरेन को जामा से प्रोफेसर इस्वर मरांडी को महेसपुर से लूकस हांसदा को बोडियों से मार्सल रिसी राज टूडू को दुमका से जदियो का प्रत्यासी बनाया जाएगा एवं खुद सालखन मुर्मों भी सिकारी पारा से चुनाव लरेंगे पटना गया रेलखन पर पड़ी चालन हुआ सुरू मुख्य जन संपर्क अधिकारी पूर्व मधर रेलवे राजेस कुमार ने बताया कि बार का पानी कम होने के बाद पटना गया रेलखन का अप और डाउन लाइन चालू कर दिया गया है साथी बकतियार पुर राजगीर रेलखन पर भी ट्रेनों का पड़ी चालन चारू कर दिया गया है बता दे कि पुनपुन नदी के जलस्तर में व्रिद्धी होने की वज़ा से रेल पड़ी चालन रद वक्कई के रूट में पड़िवर्तन किया गया था दसहरा में 75 फीट के रावन दहन का समारो पुलिस के जवानों को मैंदान के अनदर और बाहर तैनात किया जा रहा है B.S.S.C. नहीं निकाल रही भरतिया, B.S.S.C. की ओर से रिक्तिया नहीं निकालने के संबन में आयोग के सचिव ओम प्रकास पाल ने कहा कि अब तक सिर्फ चार विभाग नहीं रिक्तिया निकाली है, एवं सभी आयोग वेकेंसी जारी नहीं करते हैं, ऐसे में हम कोई नहीं रिक्तिया नहीं निकाल सकते हैं, उन्होंने ये भी कहा कि सभी विभाग को रिक्तियों की सूची भेजने के लिए पत्र भेज दिया जा चके हैं, पपू यादव ने बार प्रभावित लोगों के लिए लगाया मेडिकल केंप, पिछले दिने हुए बिहार के कई जीलों मे बारिस के कारण भारी जल जमाओ से जूज रहे छेत्रों में बार प्रभावित की मदद करते हुए नजरा रहे हैं, वे जरुवत मंदों को खाना व और कप्रे मुहया करवा रहे हैं, जिसके बार उन्होंने पानी से हुए बिमारियों से मुक्त करने के लिए कंकर बागे स् की जनता के लिए मुश्किल खड़ी कर दी है, साथ उन्होंने ये भी बताया है कि बिहार में बार जिसी स्थिति के लिए जिम्मेवार होने एवं बाकी किसी भी हालतों के लिए कंबीर होने के बजाए अपनी राजनीती करने में लगे हैं, केंद सरकार की नई सिच्छानीत इसी लागू करने को केरल ने किया अस्विक्रित, बता दे कि बिहार सही देश के अन्य राजी जैसे आंध्रपर्देश, दिल्ली, मध्रपर्देश, ओरिसा, पंजाब, वराजस्थान ने भी नई सिच्छानीती के खर्च के संबद में सहमती जताते हुए अत्रिक्त धन की मांग की थी, जिसे अधिकांस राजे ने सहमती भी दी है, परन्तु केरल राजे ने इसे नीजी करण, ववेवसाई करण को बरहावा देने वाला बताते हुए इसे अस्विक्रित कर दिया है, अब केंडर सरकार को नवंबर में लागू करने वाली नई सिचानीती के लिए म मांगल्वार वसुक्रवार को, नई दिली से दर्भांगा सुन्य 4-4-4-0-5 पर्टेक शुक्रवार को, आनन बिहार टर्मिनल से लखनव के लिए 042-05 सिर्फ गुरुवार को, एवं वारानसी से नई दिली के लिए 042-1-1 गुरुवार को चलेंगी बिप्टी सीम सुसील मोदी ने नितीश कुमार को बधाय दी जनता के सेवा के अवसर में बदलने का हुनर साबित कर दिखाया उन्होंने ये भी लिखा है कि आपने न केवल अपना कुसल ने तृत्व दिखाया बलकि राज्जी के मुख्या के तोर पर सुसासन की नई परिभासा भी दी है पूर्वसीयम वह हम के अध्यात जीतन राम मांजी बोले पूर्वसीयम वह हम पार्टी के अध्यात जीतन राम मांजी ने भाजपाव वजदियू के गटबंदन पर कड़ी बात कही है कि दोनों ही पार्टियां मिलकर जनता को बेवकूप बना रही है जिसमें उन्होंने कहा कि चाहे ट्रिपल तलाग का मुद्दा हो या अधिनियम 370 का वो एनर्सी का मुद्दा हो या फिर बिहार में सुसासन ठीक से नहीं चलने का मामला हो जिसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि दोनों पार्टियां जनता को सिर्फ गुम्राह कर रही है BPSC PT की परिचा के लिए 35 जिलों में बनाए गये केंद्र BPSC PT की 65 परिचा के लिए बिहार के 35 जिलों में परिचा केंद्र बनाए गये है जिसके लिए सभी जीलों के DM को पड़िछा का संयोजक बनाया गया है इसके संबंध में सामाने परसासन विभाग ने आदेश जारी कर दिया है बता दे कि यह पड़िछा 15 अक्टूबर को होने वाली है मिठला पैंटिंग से सजा बिहार का मिठिलान चल मिठला पैंटिंग ने बिहार के खूपसूरती में चार चान लगा दिये हैं जिसमें लोग कहित रंगफिट सेवा संस्थान के मधुबनी संयोजन में मिठला चितर कला के 27 कला कारों के निर्देशन में लगभग 5000 वर्ट फिट में यह कार्य किया जा रहा है जुसमें अभी तक केवल 50-30 कार्य पुड़ा हो चुका है इसके संस्थान के सचीव प्रोफेसर महेंदर लाल कर्ण ने बताया कि अगले एक पकवारे में चितरकारी का कार्य पूड़ा हो जागा रेलवे ने किया कनफर्म टिकट को कैंसिल रेलवे में गरबरियों का सेलसिला तो आया दिन सुनने को मिलता है लेकिन हाल में होई एक घटना लोगों को आश्चरी चकित कर रही है बिहार के पटना सहित कई जीलों में बढ़ने से लोगों की बढ़ी मुस्किले बतादे की पर्वतियोहारों बबार में सबजियों के फसल खराब होने से सबजियों के भाव अचाना की बढ़ चुके हैं जिसके बाद दिमांडेज सबजीयों जैसे कद्दू का मूले 30 रुपए, पत्ता गोबी 40 रुपए, करेला 80 रुपए, बैगन 70 रुपए, भिंडी 40 रुपए, फुल गोबी 30 रुपए, परवल 60 रुपए, टमाटर 60 रुपए, बोडी 60 रुपए, सीम 160 रुपए, ओल 40 सुधीरा ने सिक्की कला से सजाई अपने जीवन की बाग दोर, मदुबनी की महिला ने अपनी मेहनत वर लगन से सिक्की कला के छेतरे में काम्यावी लिखकर, हस्ति सिल्फ विभाग द्वारा National Merit Award के लिए पिछले साल चूनी गई हैं, बतादे कि 44 वर्षिय सुधीरा पुनपुन नदी के जलस्तर में लगतार हो रही है गिरावर्ट, हाली में हुई बारिश से हुवे जल जमाव से अभी आम जन जीवन जूज रहा था, ऐसे में पुनपुन नदी के जलस्तर में विर्दी से बार की संभावना और ज्यादा बढ़ गई थी, लेकिन अब बीत कुछ दिनों से लगतार पुनपुन नदी के जलस्तर में देर फीट की कमी दर्ज की गई है, जिससे फिलहाल बार की संभावना टेल गई है, निती सकुमार ने बार परभावितों के लिए मांग की, मुखे मंत्रिन निती सकुमार ने पुर्णिया के चूना पूरे हवाई अड़े पर एरियल सर्वेई करने के बाद पुनिया वा कटिहार के डीम के साथ समिछात्मक बैठक की, जिसमें उन्होंने बार परभावितों को जल से जल जी आर सहीत सभी सुविधा उपलब्द करवाया जाए, इसके अलावा जीलों के बार ग्रस्त इलाके में अच्छे से करने का निर्देश दिया, जिसके बाद उन्होंने कटिहार वा पुनिया में फसलों के हुई छती, वा सर्वेचन का राहत सीविर चलाकर जरूरत मंदों के लिए साड़ी वध होती की विवस्ता करने का निर्देश दिया राबरी देवी और तेजस्वी यादव अश्टार परचारकों की सूची में हुए सबसे उपर, आगामी उप चुनाओं के मद्दे नजर पांच विधान सभा और एक लोक सभा के सीट पर होने जा रहे हैं विधान सभा उप चुनाओं में प्रत्यासियों के नमांकन के बा और उनके बेटी देजस्वी यादव सबसे उपर पायदान पर हैं भागलपूर के बीच अस्पेसल ट्रेन को 24 वा 31 अक्टूबर को चलाने करने नय लिया गया है आगामी उप चुनाओं के लिए एंडिये ने की सारी तयारी 21 अक्टूबर को होने जा रहे विधान सबा उच्चुनाओं के पहले जदियों ने सारी तयारिया कर ली है जिसमें जदियों के अस्टार परचाराख, मुख्य मंत्र इंतिस, कुमार, वसिस्ट नरायन सिंग, आर्सीपी सिंग, ललन सिंग, निरेज कुमार, स्यामरजक, असोक चौधरी, संजे जहा वो महेस्वर हजारी समें 40 वरिष्ट नेता सामिल होंगे रोहिज सर्मा ने मुहमद समी की तारीफ की इंडिया वर्सेस साउथ अफरीका टेस्ट सिरीज में अपना पर्चम लगाने वाले रोहिज सर्मा ने तेज गेंदबाईज मुहमद समी की जम कर तारीफ की है जिसमें उन्होंने कहा कि समी ने reverse swing में महारत हासिल कर ली है और इसका फायदा हमें slow piece पर हो रहा है बता दे कि मुहमस समी ने South Africa के खिलाफ पहले टेस्ट की दूसरी पारी में 5 विकेट लिये जिससे टीम इंडिया को पहली मैच में 2-3 रनों से जीत मिली है नेशनल कबड़ी टूर्णामेंट में दिखा पारूल का जलवा अगर इंसान ठान ले तो कुछ भी नामुम्किन नहीं है इसी का पंड़ नाम दिया है कबड़ी की नेशनल खिलारी पारूल प्रिया ने पारूल नेशनल खिलारी के साथ-साथ अब नेशनल रेफरी भी बन ग सिखर पर हाल ही में हुए चंद्रयान 2 की लेंडिंग में इस रो ने परधान मंत्री नरेंद्र मोदी के साथ सामिल होकर चंद्रयान की लेंडिंग लाइफ देखने का मौका बच्चों को दिया था जिसके लिए इस रो ने एक ऑनलाइन क्विज कंपटीशन का आयूजन किया इसमें बिहार राजी की गया जीले की सौमिया ने महज 20 सवालों का जवाब देकर इस मौके को हासिल किया था आपको बता दे कि सौमिया की विज्ञान में काफी ज्यादा रूची है सौमिया कहती है कि चंद्रयान के इस अनुभाव के बाद अब वो भी अंत्रिच में उरा कि जंता से इस बात के लिए माफी मांगे कि आपने केंजे मंत्री होने के बावजूद भी लोगों के लिए एक भी काम नहीं किया जिसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि आप पसुपालन मंत्री हैं तो आपको इंसानों से ज्यादा तो जानवरों की चिंता होनी चाहिए कम स से कम जानवरों का तो हाल चाल ले ही लेतें अभी के लिए इतना ही धन्यवाद